हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? टेरा लूना को लेके लगातार अपडेट निकल के आ रही हैं और एक बड़ी अपडेट जो निकल के आई डू क्वान, जो कि उनके फाउंडर हैं, उन्होंने एक नया प्रपोजल दिया है जिसके अंदर वो हार्ड फोर्क करके सेव करना चाहते हैं ecosystem को, और जिसकी वोटिंग कल 18 मई को होने वाली है। क्या है इसकी डिटेल, ये तो हमने ऑलरेडी आपके साथ में शेयर कर दिया है, लेकिन फिर भी एक बार ओवरव्यू दे देंगे। लेकिन जो इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि यहाँ पे टोकन एयर ड्रॉप मिलने वाला है जो एग्जिस्टिंग जो लूना होल्डर हैं उनको, यहाँ पर क्या है उसकी डिटेल वो तो आपको बताएंगे ही, लेकिन जो दो इंपॉर्टेंट सवाल आज की डेट में हमसे पूछे जा रहे हैं उनके जवाब देना बहुत ज़रूरी है कि एक्चुअल में हमें क्या मिलने वाला है, और दूसरा जो नया टोकन ये एयर ड्रॉप करेंगे या लॉन्च कर रहे हैं उन उसका PRICE क्या होगा। ठीक है, यही दो बड़े सवाल होंगे आपके मन के अंदर। और ये जो कॉइन है इस टाइम पे देखो Binance की वेबसाइट पे तो रिस्क वार्निंग ही लगातार आ रही हैं इस टोकन को लेके, इस कॉइन का क्या होगा। ये दो तीन सवाल आपके हैं, तो ये समझने की कोशिश करेंगे और बताने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो बने रहिए हमारे साथ में। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और उम्मीद करता हूँ वीडियो को तो अभी तक आपने लाइक कर ही दिया होगा, क्योंकि हमारी कोशिश है जो भी अपडेट आए हम आपको लगातार करते रहें लूना से रिलेटेड, cryptocurrency मार्केट से रिलेटेड। जल्दी हम bitcoin के ऊपर भी एक अपडेट आपको लाने वाले हैं, लेकिन जो लूना की अपडेट है, बहुत सारे लोग हमने जो सुबह वीडियो बनाई थी उसके अंदर हमसे क्वेरी कर रहे हैं कि सर इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल में बताइए। तो ये जो दो तीन सवाल हैं इनके जवाब हम इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें, लूना को एक टाइम पे तो ऐसा लगा था कि जो टीम है उनकी भगवान भरोसे छोड़ दिया, और उसके बाद में दो तीन दिन पहले उन्होंने एक प्रपोजल प्लान किया था, यानी कि टेरा ecosystem revival प्लान, जो उनके co founder हैं, जिसके अंदर एक बिलियन टोकन वो लेने वाले थे और उसको डिस्ट्रीब्यूट करने वाले थे forty forty ten ten percent की रेशियो में। लेकिन लगता है ये काम नहीं करा और अब वो लेके आए हैं दूसरा रिवाइवल प्लान, और जिसके अंदर वो ecosystem को बचाना चाहते हैं, क्योंकि उनका कहना है टेरा जो है यूएसटी जो टोकन है उससे बहुत बड़ी चीज़ है। और यहाँ पर मोटा मोटा समरी आपको बता दूं कि जो दो चेन होंगी वो फोर्क करेंगे, दो चेन होंगी, जो अभी जो चेन चल रही है उसको एक नाम दे दिया जाएगा टेरा क्लासिक, और टोकन का नाम होगा लूना क्लासिक, LUNC उसका टिकर होगा। और नई चेन को दोबारा से वो टेरा ही बोलेंगे और उसका टोकन का नाम होगा लूना। यहाँ पर जितने भी होल्डर्स हैं लूना क्लासिक के हों, जिन्होंने स्टेक किए हों, जिन्होंने होल्ड किया हो, या यूएसटी के जो होल्डर्स हैं, या जो इनकी डेवलपमेंट जो टीम है, जो डेवलपर्स हैं, उन सबको एयर ड्रॉप ये करेंगे नए लूना टोकन के साथ में। और इनके पास में जो टोकन है टेरा लूना के और यहाँ पे यूएसटी के, अपने वॉलेट को रिमूव कर देंगे और सारा का सारा वो कह रहे हैं जो भी होल्डर्स है, कम्युनिटी है, उसके अंदर यहाँ बांटने वाले हैं।
यहाँ तक तो आपको ऑलरेडी क्लियर हो गया होगा। और यहाँ पे अभी जो बात निकल के आ रही है वही आपको समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आपको बता दूं, कल 18 मई को इसकी वोटिंग यहाँ पे होगी, तब डिसाइड होगा कि ये प्रपोजल भैया चलता है कि नहीं, या ये अप्रूव होता है कि नहीं, ऐसा होगा कि नहीं होगा। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं 30% की जो कैलकुलेशन है वो डेवलपर्स और इन सब चीज़ों के लिए छोड़ी है कम्युनिटी पूल के लिए। लेकिन जब 70% जो जाएगा वो लूना के जो होल्डर्स हैं, यानी कि LUNC, Luna क्लासिक जब नाम हो जाएगा इसका, इस जो आज की डेट में लूना कॉइन हम बोलते हैं, ये ओल्ड चेन हो जाएगी और लूना क्लासिक इसको बोला जाएगा। तो 70% जो होगा लूना क्लासिक या लूना जो अभी होल्ड करते हैं उनको ट्रांसफ़र होगा और यूएसटी के जो होल्डर्स होंगे उनको ट्रांसफ़र होगा। लेकिन उनकी कुछ कंडीशंस हैं और उन कंडीशंस के हिसाब से आपके पास में क्या क्या क्राइटेरिया हैं और कुछ लॉक इन है, उसके हिसाब से वो आपको यहाँ देंगे। अब यहाँ पे कई लोग कह रहे हैं कि भैया यहाँ पर जो है एक इमीडिएटली एकदम से दे देना चाहिए था। आपको समझना पड़ेगा आज की डेट में टेरा लूना ने बिल्कुल अपना ट्रस्ट खो दिया है और कोई भी विश्वास नहीं कर रहा। अगर वो एकदम से दे देंगे तो हर कोई चाहेगा कि भैया दोबारे से हम इसको बेचें और इससे बाहर निकलें। और इसी चीज़ के लिए इन्होंने लॉक इन की यहाँ पे लगता है कुछ कंडीशन रखी है। 10% अनलॉक करेंगे एयर ड्रॉप में शुरुआत में, और बाकी के जो आपके वॉलेट में होल्ड होंगे वो दो, दो, दो से चार साल के अंदर वो रिलीज होंगे। ये बात तो ठीक है, लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल आता है, ये चीज़ समझ में आ गई कि हमें मिलने क्या वाला है। अब जो सबसे बड़ा सवाल निकल के आता है कि भैया जो नया लूना ये बना रहे हैं इसका PRICE क्या होगा। दोस्तों सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि हम पहले सोच रहे थे कि इनकी टीम के पास में भैया अच्छा खासा बैकअप का फंड है, और यहाँ पे लूना फाउंडेशन गार्ड जिसके पास 7 मई को 80,000 bitcoin से ऊपर होने चाहिए थे और बिलियन डॉलर्स के अंदर उनके पास में एसेट होने चाहिए थे, उनका कहना है कि भैया हम इनको बचाते बचाते यानी कि यूएसटी को रीपैक करते करते हमने सारा माल गवा दिया और आज की डेट में उनके पास में सिर्फ 313 bitcoin है और ऑलमोस्ट यूएसडी और यूएसडीसी की बात करें वो खत्म हो गया है। बीएनबी कुछ पड़े हैं 40,000 के आसपास और एवेक्स कॉइन इनके पास में यहाँ पड़े हैं। तो पहले जो सोचा जा रहा था कि PRICE क्या होगा, अगर मान लो 3-4 बिलियन डॉलर के इनके पास एसेट्स हैं और इन्होंने अगर रीपैक करने के लिए बचाने की कोशिश ना की होती, सच है झूठ है वो तो भगवान ही जानता है या ये जानते हैं, लेकिन अगर इन्होंने यहाँ कोशिश नहीं की होती, अगर आज के आज की इनके पास में ये एसेट्स होते जो कि 3 से 4 बिलियन डॉलर के हैं, अगर ये टोटल अगर इनकी क्वांटिटी देखो तो ये 1 बिलियन लूना टोकन नया बनाना चाहते हैं तो हर टोकन की वैल्यू जो है 3 से 4 डॉलर हो सकती थी, ठीक है। लेकिन अगर ये चीज़ इनके पास में होती और आज की डेट में ये इनकी खस्ता हालत है और इनके पास में आज की डेट में ये बचा हुआ है 80 मिलियन डॉलर। अब यहाँ पे जो है तीन चार बिलियन डॉलर और अस्सी मिलियन डॉलर के अंदर बहुत फ़र्क होता है। और इसमें भी इनका कहना है कि ये जो यूएसटी के होल्डर्स हैं, जो स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं, उनके अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। यहाँ पर अब कैलकुलेशन क्या है, प्रोजेक्ट के ऊपर लोगों को ट्रस्ट नहीं रहा, ठीक है। आपको ट्रस्ट है हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि एक बार जिस टीम ने ऐसा कर दिया तो इतना आसान नहीं होगा। लेकिन अच्छी बात क्या है, एक्सचेंजेस जो हैं बड़े-बड़े, खासकर Binance की बात करें, वो इनके सपोर्ट में आ रहे हैं, कह रहे हैं कि हम इनको सपोर्ट करेंगे, और अगर वो सपोर्ट करते हैं तो शायद उम्मीद जग सकती है कि आने वाले टाइम में इसका कुछ ना कुछ जो है PRICE निकल के आए। लेकिन अब इनके पास एसेट तो है नहीं, अब इनके पास में सब कुछ हवा हवाई है। अब हवा हवाई के अंदर ये फोर करके अपने सिस्टम को बचाने के लिए टोकन डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। अब उसकी वैल्यू क्या होगी वो एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि यहाँ पर ना इनके पास एसेट्स हैं बैक करने के लिए, ट्रस्ट इन्होंने खो दिया है, और हम सब जो है जितना ट्रस्ट करेंगे उतना ही इसकी वैल्यू होगी। और इसी रीज़न की वजह से लगता है कि ये आने वाले टाइम के अंदर दोबारे से अपने आप को रीप्रूव करना चाहेंगे कि हम दोबारे से अच्छा काम करें, और इसी वजह से ये दो से चार साल का यहाँ टाइम ले रहे हैं और दस परसेंट ही ज़्यादातर जो लूना होल्डर्स हैं, यूएसटी होल्डर्स हैं, उनको अनलॉक करके देंगे। तो इन शॉर्ट आपको अगर यहाँ पे सप्लाई तो इसकी टोकन की है नहीं ना, सब कुछ लॉक ही है ना। अगर यहाँ पे मार्केट में देखते हैं सत्तर परसेंट के आसपास या ऑलमोस्ट ज़्यादातर जो क्वांटिटी है वो लॉक ही है। तो यानी कि अगर सप्लाई तो है नहीं, पर कोशिश ये धीरे धीरे करेंगे अपने आप को चीज़ें इंप्रूव करने की, तो हो सकता है कि आने वाले टाइम के अंदर इसकी कुछ वैल्यू बने अगर ये प्रूव करते हैं। अगर नहीं करते हैं तो भैया हम सबको पता है जो ये PRICE चल रहा है तो एक बिलियन क्या और पाँच ट्रिलियन क्या, छः ट्रिलियन क्या, क्या भगवान भरोसे सब कुछ है। तो यहाँ पे आपको क्या लगता है कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। लेकिन एक और इम्पॉर्टेंट बात जो हमसे लोग पूछ रहे हैं कि सर यहाँ पर ये तो अपना नई चेन बना देंगे जिसका नाम होगा लूना, और जो पुरानी चेन है लूना क्लासिक, अब उसको भी ये जो है ना उसको भी रनिंग में रहेगी वो चेन, और ये भी चेन रनिंग में रहेगी, और वो जो होल्डर्स होंगे उनकी जो टीम है वो उसका यूज़ केस क्या है। अब दोस्तों जब उन्होंने नया टोकन बना दिया है, नई चेन बना रहे हैं, पुराने उसके जो डेवलपर्स होंगे, यूज़ केस तो एक्चुअल में कुछ रहा नहीं ना, क्योंकि दोनों चीज़ें सेम ही हैं, और वो जो है इसको इसी को इसी को बचाने के लिए नया टोकन ला रहे हैं। तो यानी कि अल्टीमेटली बाद में जाके ये लूना क्लासिक भी ऑलमोस्ट ज़ीरो हो जाना चाहिए, क्योंकि इसका कोई यूज़ केस इन फ्यूचर नहीं निकल के आएगा जब ये नए प्रोजेक्ट पे यहाँ काम करेंगे, नई चीज़ें दोबारे से बनाएंगे। तो ये सारे सवालों के जवाब भी आने वाले टाइम के अंदर मिलेंगे। अगर आपको लगता है कि आपके पास में कोई बेटर आंसर है हमें बताइएगा, बाकी नहीं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और जो भी अपडेट आएगी उनकी टीम की तरफ से ये सारे सवाल के बारे में तो हम वो भी आपको अपडेट करने की कोशिश करेंगे। और उम्मीद करता हूँ आपने हमारे Twitter Telegram को भी फॉलो कर लिया होगा। बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अपडेट होती है जो हम वहाँ करते रहते हैं, कई बार यहाँ मिस हो जाते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दिया हुआ है। तो दोस्तों अभी के लिए मैं बता लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, thank you, नमस्कार, धन्यवाद।